Good morning everyone 15 March 2024 आज तीन बज के बारह मिनट पे हुई थी मेरी सुबह। जीतेंगे हम ये वादा करो, कोशिश हमेशा ज़्यादा करो, किस्मत भी रूठे पर हिम्मत ना टूटे, मजबूत इतना इरादा करो। इरादा और कोशिश हमेशा पक्की होनी ही चाहिए।
जब भी आपका दिमाग आपसे बोले कि बोर हो रहे हैं, थोड़ा सा टाइम पास कर लेते हैं, तो अपने दिमाग को बोलना है कि नहीं, चुप बैठो, बहुत दिन हो गए मुझे टाइम पास करते हुए, बहुत साल निकल गए मेरे पंद्रह पंद्रह मिनट एक एक घंटा जो डेली का मेरा जाता था। अभी मुझे अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ लक्ष्य हासिल करना है। अपने जो गुस्सा दूसरों पे दिखाते हो ना, वो अपने दिमाग पे, अपने मन पे दिखाओ ताकि उसको कंट्रोल कर सको। जब भी मन भागने लगे आपके लक्ष्य से, चाहे लक्ष्य आपका पढ़ाई करने का हो या कुछ नया सीखने का, तो अपने दिमाग को चुप कर देना है, अपने मन को शांत कर देना है कि चुपचाप बैठ जाओ, अभी ये पढ़ाई करनी है, ये सब्जेक्ट करना है तो करना ही है। अगर मैं ये दो तीन सालों से करता आऊँ या करती आऊँ कि एक एक घंटा मैंने जो वेस्ट किया है उसमें मैं अपनी पढ़ाई कर रही होती, तो साल के 365 दिन आप सोचो, जो हाउसवाइफ ये कंप्लेन करती है ना हमारे पास तो टाइम ही नहीं है यार, दिन में एक घंटा तो होता होगा ना। अभी आपकी शादी को कितने साल हो चुके हैं या फिर आपके सपने देखते हुए कितने साल हो चुके हैं आपको, तो आपके रोज के घंटे मिला के देखो, अगर एक साल में 365 घंटे बनते हैं आपके रोज का एक घंटा मिला के, तो जो आप इतने सालों से रिग्रेट लेके बैठे हो, अगर ये एक एक घंटा डेली आप यूटिलाइज कर लेते तो आपने आज अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ हासिल कर लिया होता। इनफैक्ट आपके पास इतने सारे ऑप्शन होते, आप ये सोचते कि ये कर लूँ, दूसरा ऑप्शन होता अगर ये छोड़ूँ तो कोई बात नहीं मैं ये कर लूँगी। आपके मन में ये नहीं आता कि यार मुझे तो पैसे कमाने थे, कैसे कमाऊँ, मैं कमा ही नहीं पाती हूँ, इंडिपेंडेंट ही बन नहीं पा रही हूँ। एक ही ऑप्शन नहीं है आपके पास। इनफैक्ट आप रोज का एक एक घंटा भी लगाती ना तो तीन चार सालों में आप कम से कम दो तीन ऑप्शन तो अपने पास कर ही लेती। मैं अपना एग्जाम्पल बताती हूँ, मैं भी आपकी तरह ही हाउसवाइफ थी और मैंने अपने वीडियो में जो शेयर किया है, मेरी जो लाइफ का जो स्ट्रगल थोड़ा बहुत भी पूरा हंड्रेड परसेंट कोई शेयर नहीं कर पाता क्योंकि बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स होते हैं, लेकिन अपना जो भी लाइफ का मैंने स्ट्रगल आपके साथ शेयर किया है उसमें मैं आपकी तरह नॉर्मल ही थी। इतने सारे मेरे पास हेल्पर्स नहीं थी। अभी मतलब आप देखते हैं मेरी लाइफ को कि कोई खाना बनाने आता है, कोई डस्टिंग करने आता है, झाड़ू पोछा करने आता है, वो सब कुछ हासिल करना पड़ता है, ठीक है ना। चाहे आपके हस्बैंड कमा रहे हो, आप कमा रहे हो, तो आप लोगों ने मेहनत की है, मेहनत के बलबूतों पर सब कुछ आपको मिल जाता है। जो लाइफ आप चाहते हो ना उसके लिए आपको घंटा घंटा निकालना पड़ेगा, घंटा नहीं मिल रहा तो पंद्रह पंद्रह मिनट निकालनी पड़ेगी। मैं अपने यूट्यूब की स्टोरी बताती हूँ। जब मैं वर्क फ्रॉम होम करती थी, साथ में मेरे को ये था कि चलो पढ़ाई भी करनी है, और लेकिन फिर भी मेरे पास ना जब मैं लेक्चरर की तैयारी करती थी फिर भी ये होता था कि यार जो हमें पंद्रह बीस मिनट मिलते हैं ना, जिसमें हमारा कभी कभी पढ़ाई भी नहीं करने का मन करता है या फिर टारगेट पूरे हो जाते हैं और जॉब भी हो जाती है, तो जो ये पंद्रह मिनट कहीं मिल जाते हैं, दस मिनट कहीं मिल जाते हैं, ये हमें यूटिलाइज़ करने हैं। मैंने सोचा था कि ये मुझे यूटिलाइज़ करने हैं तो मैं कैसे करूँ, तो फिर तब मैंने सोचा कि यार मैं ना क्यों यूट्यूब ओपन क्यों ना यूट्यूब ओपन कर लेती हूँ, इससे दूसरों को भी कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। और जो मेरे को दिन के पंद्रह बीस मिनट कभी मिलते हैं, कभी आधा घंटा मिलता है, कभी टेन मिनट मिलते हैं, उन सबको मिला के मैं दिन में एक वीडियो तो बना ही सकती हूँ। तो वो सोच के आप खुद देख सकते हैं, मेरा एक जनवरी टू को चैनल स्टार्ट हुआ था और फेब के स्टार्टिंग में ही फ़र्स्ट वीक में एक महीने के अंदर मोनेटाइजेशन के लिए भी एप्लीकेबल हो गया था। वो अलग बात है कि मैं स्टार्टिंग में मोनेटाइज नहीं करना चाहती थी, लेकिन फिर बाद में आप सबके भी कमेंट्स आए और मैंने भी सोचा कि पैसा तो जितना जहाँ से आ जाए उतना अच्छा है और ये आप लोग आप लोगों ने सही बोला था कि ये मेरी मेहनत है, इस पैसे से मैं किसी और का भला भी कर सकती हूँ। तो ये चीज़ें मुझे बहुत अच्छी लगी और इनफैक्ट जैसे मेरे पास मैं यूपीएससी की तैयारी कर रही हूँ तो प्लान बी है मेरे पास जो मैं वर्क फ्रॉम होम करती हूँ और अभी प्लान सी भी है मेरे पास जो मेरा यूट्यूब है। तो मतलब बहुत सारे ऑप्शन आपके पास होंगे, लेकिन वो डेली का वो अगर मैं ये सोचती कि यार जो मेरे को पंद्रह बीस मिनट मिलते हैं, कभी दिन में, कभी इवनिंग में मिलते हैं टाइम, कभी रात को भी होता है कि सोने से पहले चलो यार थोड़ा सा फ़ोन देख लेते हैं, तो उसमें आप टाइम पास करने के बजाय अगर ऐसी चीज़ों में टाइम पास करो तो यार आप क्या नहीं कर सकते, है ना? तो आप बहुत कुछ कर सकते हो ये पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट मिला के। अगर मैंने ये सोचा होता ना कि यार मेरे पास तो पंद्रह मिनट अभी मिली थी, आधा घंटा फिर मिल रहा है, रात को दस पंद्रह मिनट मिल रही है, इसमें मैं अपना टाइम पास कर लेती हूँ ना, ऐसी शॉर्ट्स देख लेती हूँ ना, तो आज जो ये यूट्यूब चैनल पे आप मेरी वीडियो देख रहे हो ये आपके सामने नहीं होती, ये चैनल आपके सामने नहीं होता।
किसी ने कमेंट में पूछा था कि दीदी अगर कोई लड़की शादी ना करना चाहे, अपनी लाइफ में ऐसे ही खुश रहना चाहे इंडिपेंडेंट होके, तो क्या वो नहीं रह सकती? प्लीज़ मेरे कमेंट का रिप्लाई करना। तो देखिए, अगर आप खुश रहने की बात सोच रहे हैं, अगर आप ये सोचते हैं कि सिर्फ इंडिपेंडेंट हो जाने से आप खुश हो सकते हैं, तो कहीं ना कहीं ये आपकी गलतफहमी है। क्योंकि जब हम शादी नहीं करेंगे, जिस समाज में हम रह रहे हैं और आपको किसी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि समाज के लोग या घर के आपके मेंबर आपको बोलेंगे, तो आप खुश रहने की बात कर रहे हो ना, तो इंडिपेंडेंट होने के बावजूद भी जब कोई आपको कुछ बाहरी इंसान कुछ बोलता है और आपको उसकी बातें चुभेंगी नहीं, तो आप भले ही खुश रह लें। लेकिन जिस खुश रहने के मोटो से आप शादी नहीं करना चाहती, लेकिन वहीं फिर किसी और की बातें, समाज की बातें, घर वालों की बातें आपको फील होंगी, तो फिर आपकी खुशी कहाँ जाएगी। अगर आपने मन में ये ठान लिया है कि मुझे शादी नहीं करनी, लेकिन हाँ मैं उन सब का सामना करूँगी जो मुझे क्रिटिसाइज करेंगे इस समाज में, तो ठीक है, लेकिन वहीं आपकी खुशी दुख में बदल जाएगी जब आप इंडिपेंडेंट होने के बावजूद भी दूसरों के कहने के बाद दुखी हो जाओगे। तो इसलिए फैसला थोड़ा सा सोच समझ के लेना कि आपको खुश तो रहना है, लेकिन उसके लिए आपको मेंटली पहले प्रिपेयर होना पड़ेगा, जो इतनी आसान बात नहीं है। जिस समाज में हम रहते हैं ना, वहाँ पे ऐसी सोच रखना एक बहुत अपने आप में बड़ी बात हो जाती है। सोचना तो बहुत हमें आसान लगता है, लेकिन जब वो चीज़ इम्प्लीमेंट करने पे आती है तो इतना आसान नहीं होता। तो आप इस बारे में पहले ज़रूर सोच लें कि मैं खुश रहने के लिए शादी तो नहीं करना चाहती, लेकिन क्या पता मैं इस डिसीजन के बाद भी दूसरे जो मुझे क्रिटिसाइज करेंगे तब भी मैं खुश ना रहूं, तो मुझे उनकी बातें ज़िंदगी भर चुभती रहें, तो फिर वो खुशी कहाँ जाएगी। फिर तो कोई मतलब ही नहीं रह जाता शादी ना करने का, क्योंकि आपने तो शादी इसलिए नहीं की ना क्योंकि आपको खुश रहना था।
और यहाँ पे सुबह से दोपहर हो चुकी है, बेटा स्कूल से आ चुका है और ख़ुद के लिए वो बना रहा है लस्सी।
उसको ना खुद से काम करना बहुत अच्छा लगता है। जब भी मैं किचन में काम करती हूँ या कोई और काम करती हूँ, आप में से बहुत सारे लोगों के मैसेज भी आए थे कि आपने बच्चे को बहुत अच्छी शिक्षा दी है, वो आपके साथ सारे काम करवाता है। जी हाँ बिल्कुल, जो हमें अच्छी हैबिट होती है ना, वो बचपन से ही बच्चों में डालनी होती है। एकदम से बड़ा होके कोई नहीं सीखता, धीरे धीरे टाइम लगता है सीखने में। और इसमें क्या रहता है कि बच्चा खुद को ये सोचता है कि ठीक है, मैं भी इंडिपेंडेंट बन रहा हूँ, मैं बड़ा हो गया हूँ, और उसको बोरियत भी नहीं लगती। पूरा दिन बच्चा करेगा ही क्या? अगर वो छोटे मोटे काम करता है अपनी एज के अकॉर्डिंग जो वो कर सकता है, तो इससे अच्छी बात ही क्या है।
किसी ने कमेंट किया है और उनका कमेंट पढ़ के मैं सही में बहुत इमोशनल हो गई हूँ। उन्होंने लिखा है कि I feel very inspired by watching you ma'am, but I have failed in many competitive exams and in my mind one negativity is stick that I am doing hard work and getting no output. I feel competitive exams are very hard to tackle. I am 24 years old and I don't have any support. My mom's dad and father doesn't care even we die. I'm married last November. My husband also not supportive. I live in mom's house but my stepmother hates us. What should I do? I want to talk to you personally. I feel very bad. Why nothing is positive with me? इनको लगता है कि इनके साथ कुछ भी पॉजिटिव नहीं है, हस्बैंड सपोर्ट नहीं करते, एक स्टेप मदर है, मतलब कि सौतेली माँ है। तो यार मैं आपकी कंडीशन ना सही में समझ सकती हूँ, फील कर सकती हूँ, लेकिन जो आप पे बीत रही है वो आप पे ही बीत रही है। आप मेरे को मेल कर सकती हैं, आप मेल के जरिए मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन डियर आपको ना खुद से ही मजबूत बनना होगा। जब हमें ये लगे ना कि कोई भी पॉजिटिव चीज़ नहीं है हमारे साथ, तो हमें सिर्फ अपने ईश्वर पे विश्वास रखना चाहिए, अपने ईश्वर को याद रखना चाहिए। आप यकीन मानिएगा, जब हम उनके शरण में जाते हैं जिन्होंने हमें इस धरती पे भेजा है, तो धीरे-धीरे हमारी प्रॉब्लम भी सॉल्व होने लग जाती हैं। लेकिन हाँ, अपने आप सॉल्व नहीं होंगी, आपको कोशिश करनी होगी सॉल्व करने की। आपका इन मुश्किलों से निकलने का एक ही जरिया हो सकता है, वो है इंडिपेंडेंट बनना। अगर आप चाहते हैं कि चाहे आप थोड़ा सा भी कमाएं लेकिन इंडिपेंडेंट बने, तो आप शुरुआत कर सकते हैं, कोई भी ट्यूशन ले सकते हैं आसपास में, यूट्यूब स्टार्ट कर सकते हैं घर बैठे। तो आप बहुत सारे काम और भी, अगर आपको सिलाई बुनाई कुछ और आता है, I know आपको पढ़ाई करनी है, पढ़ाई में कुछ करना है, लेकिन अगर आप पहले इंडिपेंडेंट बन जाएंगे, क्योंकि आप जिस कंडीशन में हैं तो मुझे नहीं लगता आपकी पढ़ाई अभी अच्छे से हो रही होगी, लेकिन आप इंडिपेंडेंट बन जाएंगे, भले ही थोड़ा बहुत कमाएंगे, तो मुझे लगता है कि आप अपनी पढ़ाई में और भी अच्छा कर पाएंगी। आपके हस्बैंड आपको सपोर्ट नहीं करते तो आप उनसे बात कर सकते हैं, अगर वो आपकी बात सुने तो। लेकिन बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि सामने वाला कुछ सुनने को तैयार ही नहीं होता, तो उस केस में सिर्फ एक ही चीज़ बचती है, ईश्वर पे भरोसा, खुद के हार्ड वर्क पे भरोसा, किस्मत को मत आने दो बीच में कि मेरी किस्मत ऐसी है, पॉजिटिविटी नहीं है। बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें होती हैं, अगर एक भी सिंगल भी पॉजिटिव चीज़ आपके साथ है
वो है आपका आत्मविश्वास, आपका खुद का मोटिवेशन। लेकिन इतनी नेगेटिविटी के बीच में मोटिवेशन आएगा कहाँ से? वो आपको खुद में कुछ ना कुछ अपनी काबिलियत ढूंढ के लाना पड़ेगा। जब इतनी सारी तमाम मुश्किलों में घिरा होना इंसान, तो उसको अपने अंदर की स्ट्रेंथ को पहचानना बहुत ज़रूरी होता है। हम में से हर किसी में कोई ना कोई स्ट्रेंथ ज़रूर होती है, लेकिन जब हम मुश्किलों से घिरे होते घिरे होते हैं ना, तो हमें वो स्ट्रेंथ अपनी दिखाई नहीं देती, हमें सिर्फ कमजोरियां ही कमजोरियां दिखाई देती हैं। तो आप अपनी वो स्ट्रेंथ फाइंड आउट करिए और बस लग जाइए अपने सपने पूरे करने में। ये बहुत मुश्किल होगा, लेकिन आपको करना ही होगा अगर आपको क्वालिटी लाइफ जीनी है तो। आप में से बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि इकोनॉमी के लिए सोर्स बताइए, हिस्ट्री के लिए सोर्स बताइए, कहाँ से क्या पढ़ रहे हैं। देखिए, इकोनॉमी और हिस्ट्री मैंने अभी तक स्टार्ट नहीं किया, लेकिन जो भी मेरे रिसोर्सेज थे, मेरी एनसीईआरटी बुक्स थी, वो मैंने सारी शेयर की हैं। लेकिन एक दिन मैं फिर से अपनी सारी बुक्स जो भी न्यू ऐड हुई है वो सब कुछ शेयर करूँगी। बस मुझे थोड़ा सा टाइम मिलने दें, मैं ज़रूर शेयर करूँगी आप सबके साथ में। और उसके लिए मुझे अपने हस्बैंड की भी नीड होगी और मैं ये सैटरडे संडे को ही कर पाऊँगी, क्योंकि एक बंदा चाहिए ना फ़ोन थोड़ा सा पकड़ने के लिए। बाकी मैं मैनेज कर लेती हूँ एडिटिंग का, लेकिन ये जो बुक्स होता है वो पास से दिखानी पड़ती हैं, तो उसमें फ़ोन को बिल्कुल ऐसे फोकस रखना पड़ेगा, तो उस पर मुझे हस्बैंड की नीड होगी। तो अब उनके पास भी टाइम होगा नहीं होगा उस पर डिपेंड करता है, क्योंकि उन पर भी बहुत सारा वर्कलोड होता है और मैं नहीं चाहती कि घर पे आके मैं उनको अपने इसमें लगा दूं। हालांकि वो बहुत सपोर्टिव हैं, लेकिन फिर भी यार सामने वाले बंदे का देखना पड़ता है। अभी तक मैं ना किसी से कोई सपोर्ट नहीं लेती हूँ, खुद ही वीडियो सब कुछ मतलब करती हूँ। आप सब मुझसे पूछते हैं कि आप कैसे मैनेज कर लेते हैं, बस मैं अपना एक एक मिनट भी वेस्ट नहीं जाने देती, ऐसे मैनेज कर लेती हूँ और बस हो जाता है। कहना बहुत आसान है, लेकिन खुद के मन पे, दिमाग पे कंट्रोल रखना होता है कि भैया टाइम वेस्ट नहीं करना, अपने मन को बोलना होता है बार बार। जैसे मैंने आपको पहले बोला था कि मन भटकेगा, उसको वापस लाओ खींच के, उसको बोलो कि नहीं, चुपचाप जो मेरे लिए, मेरी फैमिली के लिए बहुत ज़रूरी है, उनके आगे बढ़ने के लिए बहुत ज़रूरी है, वो करना है। टाइम पास नहीं करना है, टाइम पास से कोई फ़ायदा नहीं है। अपने मन को, दिमाग को बार बार ये समझाना है, तभी वो समझेगा। और आपका मन और दिमाग फिर ये इस हैबिचुअल हो जाएगा ऐसा कि भैया ये इंसान तो नहीं मानने वाला, ये मेरे काबू में नहीं आने वाला, अब जैसा ये इंसान चाह रहा है मैं अब इसको इस इंसान के अनुसार ढाल लेता हूँ। तो मन पे कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है।
इस वीडियो का एंड मैं एक बहुत प्यारी सी लाइनों के साथ करना चाहती हूँ जो मेरे लिए किसी ने कमेंट सेक्शन में लिखी हैं कि मेरी प्यारी एवं प्रेरणादायी छोटी बहन, आप मेरी भावनाओं और विचारों को शब्दों की माला में पिरोती जा रही हो, जो आज तक मैं बिखरी पड़ी थी। कहना तो बहुत कुछ चाहती हूँ, किंतु ना टाइम मेरे पास है ना आपके पास समय है। मन जब हारने लगता है तो बस आपको सुन लेती हूँ। इन्होंने साथ में ये भी लिखा है कि मेरी प्यारी बहन, मैं रोज़ आपको हृदय से आशीर्वाद देती हूँ, आप अपने जीवन में ज़रूर सफल हो जाओगे। थैंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए, दिल से सही में शुक्रिया।